Hello everyone, welcome to our channel CAIIB WITH ASHOK. Friends, आज हम डिजिटल बैंकिंग के मॉड्यूल ए में चैप्टर नंबर टू का पार्ट फाइव कर रहे हैं। तो ये फ्रेंड्स चैप्टर है आपका कार्ड्स के बारे में। चार लेक्चर हम ऑलरेडी देख चुके हैं और इस लेक्चर में हम फ्रेंड्स देखने वाले हैं कि कार्ड स्कीम क्या होता है। तो बेसिकली कार्ड स्कीम दो तरीके की होती हैं, एक होती है तीन पार्टी कार्ड स्कीम, एक होती है चार पार्टी कार्ड स्कीम। तो उनके बारे में भी हम यहाँ पर डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो ये है approval process for card scheme, या बेसिकली आप ये समझ लीजिए हम कार्ड स्कीम के बारे में ही पढ़ रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो कार्ड स्कीम होती क्या है फ्रेंड, देखिए जैसे कार्ड स्कीम का सिंपल सा पहले समझ लीजिए, अगर मैं कार्ड स्कीम बोलूँ तो दिमाग में क्या आना चाहिए, रुपे, वीज़ा, मास्टर कार्ड, यानी जो भी आपकी डेबिट कार्ड इशू करने वाली कंपनीज हैं उन्हीं को ही एक तरीके से हम कार्ड स्कीम कह सकते हैं, ठीक है। अब सवाल ये होता है कि हमें कार्ड स्कीम की ज़रूरत क्या है, तो थोड़ा सा समझते हैं इस चीज़ को। मान लेते हैं आप बैंक ऑफ बड़ौदा के कस्टमर हैं, ठीक है। तो बैंक ऑफ बड़ौदा मान लीजिए बैंक ऑफ बड़ौदा ने किसी दुकान पे पॉस मशीन लगा रखी है, बैंक ऑफ बड़ौदा नहीं लगा रखी है, ठीक है। और बैंक ऑफ बड़ौदा ने मान लीजिए आपको डेबिट कार्ड भी दे रखा है, आपके पास में डेबिट कार्ड भी है बैंक ऑफ बड़ौदा का ही। आप जाते हैं पॉस मशीन पर, डेबिट कार्ड आपने स्वाइप किया और ट्रांजैक्शन हो गई। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ मिसिंग है। क्या चीज़ मिसिंग है फ्रेंड्स? जो डेबिट कार्ड आपको बी बैंक ऑफ बड़ौदा ने इशू किया है फ्रेंड, ये क्या बैंक ऑफ बड़ौदा ने बनाया है? नहीं बनाया है। क्यों? क्योंकि अगर बैंक ऑफ बड़ौदा ने बनाया होता तो यहाँ नीचे में वीज़ा, मास्टर या रुपे ना लिखा होता। इसका मतलब वो जो डेबिट कार्ड हमारे देश में इशू होते हैं उन डेबिट कार्ड्स को कोई पर्टिकुलर बैंक नहीं बनाता है, बल्कि उनको डेबिट मतलब जो है ये कार्ड स्कीम वाली कंपनियाँ बनाती हैं। अगर हम जैसे मास्टर कार्ड का अगर हमारे पास डेबिट कार्ड है, हम बोलते नहीं मास्टर कार्ड का डेबिट कार्ड है मेरे पास, मेरे पास वीज़ा का क्रेडिट कार्ड है, तो वो जो वीज़ा आपने कहा कि वीज़ा का क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड है, वो वही कार्ड स्कीम कंपनियां हैं। तो कहने का मतलब हुआ कि ये जो पूरी ट्रांजैक्शन में अगर वीज़ा हमारा साथ ना दे तो हम ट्रांजैक्शन को कंप्लीट नहीं कर सकते हैं। अब ये क्या बात हुई कि कैसे कंप्लीट नहीं कर पाएंगे? कार्ड हमारे बैंक का है, पॉस मशीन हमारे बैंक की है, तो ट्रांजैक्शन तो होनी चाहिए, उस नहीं हो पाएगी फ्रेंड्स, क्योंकि जब आप ट्रांजैक्शन करोगे, ठीक है, तो मीडिएटर का काम वीज़ा कंपनी यहाँ पर कर रही होती है, उनका स्विच यहाँ पर मीडिएटर का काम कर रहा होता है। इवन मान लीजिए हम विदेशी कंपनी की बात ना करें, हम अगर रूपे को ले लेते हैं जो हमारे देश में देश का खुद का ही प्लेटफॉर्म है, तो अगर हम रूपे वाला कार्ड यूज करते हैं, इसके बावजूद भी यहाँ पर रूपे का योगदान रहता है आपकी ट्रांजैक्शन के दौरान, ठीक है। तो यही जो ये किस कंपनी ने डेबिट कार्ड इशू किया, वही फ्रेंड्स कार्ड स्कीम होती है, ठीक है। तो थोड़ा बहुत आपको समझ में आया होगा कि कार्ड स्कीम की ज़रूरत ही क्यों पड़ी है, ओके। तो कार्ड स्कीम जैसे रूपे हो गए, वीज़ा हो गए, मास्टर कार्ड हो गए, are payment networks link to payment cards such as debit card या credit card of which a bank or any other eligible financial institution can become a member. Clear हुआ? तो जो कार्ड स्कीम होती है फ्रेंड्स, वो एक पेमेंट नेटवर्क होते हैं जो कि पेमेंट कार्ड को लिंक करके रखते हैं, ठीक है। नेटवर्क प्रोवाइड करते हैं एक तरीके से पेमेंट कार्ड को, ठीक है। पेमेंट कार्ड आपका डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड हो, हो सकता है और इसका कोई भी बैंक या एलिजिबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है ना जो है मेंबर बन सकता है। किसका? कार्ड स्कीम का। कार्ड स्कीम कौन सी है या क्या क्या है? रूपे, वीज़ा और मास्टर कार्ड, ये सब आपकी कार्ड स्कीम होती है। थोड़ा बहुत समझ में आया होगा आई थिंक. अब आगे बढ़ते हैं। By becoming a member of the scheme, तो कार्ड स्कीम का मेंबर बनने के बाद में the member then get enable to issue and acquire cards operating on the network of that card scheme. तो जब कोई बैंक इस स्कीम का मेंबर बनता है, मान लीजिए वीज़ा की मेंबरशिप ले ली जो है बैंक ऑफ बड़ौदा ने, तो क्या होगा, जब वो मेंबर बन जाएगा देन मेंबर बैंक, तब ये जो मेंबर है यानी बैंक ऑफ बड़ौदा, तब इनेबल होता है कि वो इशू कर सकता है, एक्वायर कर सकता है कार्ड्स को operating on the network of that card scheme. तो अब वीज़ा के जो कार्ड, वीज़ा कार्ड स्कीम जो है उसके एटीएम कार्ड को, डेबिट कार्ड को, क्रेडिट कार्ड को अब बैंक ऑफ बड़ौदा इशू कर सकता है। एक्वायर करने का मतलब होता है कि दूसरे बैंक का भी एटीएम हो, अगर वीज़ा कंपनी का दूसरे बैंक का है तो उस पर भी ट्रांजैक्शन अलाउ कर सकता है। तो कुछ क्लियर हुआ होगा आई बिलीव कि मतलब अगर आप वीज़ा, ये जो कार्ड स्कीम है वीज़ा, मास्टर कार्ड या रूपे कार्ड या फिर डिस्कवर है ना, इंडियन अमेरिकन एक्सप्रेस, इन सब के अगर जब तक आप मेंबर नहीं बनते हैं तब तक आप जो है डेबिट कार्ड इशू नहीं कर सकते हैं। मान लेते हैं कोई एक नया बैंक खुलता है तो वो अपना डेबिट कार्ड तभी इशू कर सकता है जब वो इनमें से किसी एक की मेंबरशिप ले लें। कोई ना कोई एक कार्ड स्कीम उसको चूज करनी पड़ेगी, तभी तभी वो जो है डेबिट कार्ड इशू कर पाएगा। मान लीजिए कोई नया बैंक खुला है, मान लेते हैं एयरटेल पेमेंट बैंक खुला हुआ है, तो अगर एयरटेल पेमेंट बैंक चाहता है कि हमें डेबिट कार्ड अपने कस्टमर को इशू करना है तो कम से कम उसे रूपे की तो मेंबरशिप लेनी ही पड़ेगी। जब वो रूपे की मेंबरशिप लेगा, कार्ड स्कीम चूज करेगा, तब जा कर के वो रूपे के डेबिट कार्ड इशू कर पाएगा। ओके, तो ये बेसिक नीड हो जाती है यहाँ पर, ठीक है। अब आगे बात करते हैं कि कार्ड स्कीम मेनली दो टाइप की होती हैं। एक होती है ओपन स्कीम जिसे चार पार्टी स्कीम कहते हैं, दूसरी होती है क्लोज्ड स्कीम जिसे तीन पार्टी स्कीम कहते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर भी हो रहा होगा कि ओपन स्कीम और क्लोज स्कीम में फ़र्क इतना ही है कि यहाँ चार पार्टियाँ इन्वॉल्व रहती हैं और यहाँ पर तीन पार्टी इन्वॉल्व रहती हैं, यानी एक पार्टी यहाँ पर गायब रहती है। थोड़ा सा और चर्चा करते हैं ओपन स्कीम और क्लोज स्कीम के बारे में। तो एक बार ज़रा सा इसका जो है फिगर देख लेते हैं तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। देखिए ये है ये है ओपन स्कीम या फोर पार्टी नेटवर्क मॉडल जो है फ्रेंड्स, उसका पूरा ये पिक्चर है। देखिए क्या कैसे कहाँ पर है। यहाँ पर आप कार्ड होल्डर हैं, ये कार्ड इशूअर होगा, यानी जो बैंक, ऐसा बैंक जिसने अपने कस्टमर को कार्ड इशू कर रखा होगा। यहाँ मर्चेंट एक्वायरर, मर्चेंट एक्वायरर का मतलब होता है वह बैंक जिसने मर्चेंट को पास मशीन वगैरह दे रखी है, ठीक है, क्लियर हो गया। तो यहाँ पर ये इसको सर्विस प्रोवाइड कर रहा है एक तरीके से ये बैंक, ये ये जो मान लीजिए ये H D F C bank है, तो H D F C bank ने पास मशीन लगा रखी है तो वो मर्चेंट को सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। यहाँ पर मान लीजिए बैंक ऑफ बड़ौदा है, तो बैंक ऑफ बड़ौदा अपने कस्टमर को कार्ड इशू कर रहा है, ठीक है। तो इनकी इंटरलिंकिंग का जो कॉन्सेप्ट चलता है वो यही है कि ये आपने बैंक ऑफ बड़ौदा ने जो कार्ड इशू किया वो पहले कार्ड स्कीम के पास जाएगा, कार्ड स्कीम फिर मर्चेंट एक्वायरर के पास या जिस बैंक ने पॉस मशीन लगा रखी उसके पास जाएगा, फिर यहाँ से लौटता है। तो इस तरीके से ये पूरा सिस्टम काम करता है फ्रेंड्स, ओके। मर्चेंट ये आपका ओपन स्कीम या फोर पार्टी मॉडल हो गया। और थ्री पार्टी मॉडल की क्या खासियत होती है फ्रेंड, उसमें ये वाला जो कार्ड इशू करने का जो काम होता है ये यहाँ पर कौन कर रहा है, कोई बैंक कर रहा है। अगर हम इस पिक्चर से कार्ड इशूअर को हटा दें, मतलब बैंक ऑफ बड़ौदा कोई बैंक कार्ड ना इशू करे, बल्कि जो कार्ड स्कीम है वही कार्ड इशू कर दे, वही कार्ड इशू कर दे, तो हम उसे थ्री पार्टी मॉडल बोलेंगे फ्रेंड्स, ओके। क्लियर हुआ कुछ? फोर पार्टी मॉडल और थ्री पार्टी मॉडल में बस इतना ही डिफरेंस है कि यहाँ कार्ड इशूअर जो होता है वो स्वयं कार्ड स्कीम ही हो जाता है। चलिए थोड़ा बहुत और समझ में आया होगा, अब डिटेल में यहाँ पर चर्चा करेंगे तो आपको और चीज़ें क्लियर होती हुई चली जाएंगी। तो open scheme payment network such as RuPay, Visa, Mastercard. तो ध्यान रखेंगे कि जो रूपे है, वीज़ा है, मास्टर कार्ड है, ये सब क्या है, ओपन स्कीम पेमेंट नेटवर्क है। मतलब इसमें फोर पार्टियां इन्वॉल्व रहती हैं। Are multi party and operate through a system that connects two financial institution and manages information flow between them. तो मैंने आ, मतलब जो ओपन स्कीम पेमेंट नेटवर्क हैं, रूपे हो गए उसका उदाहरण, वीज़ा हो गया और मास्टर कार्ड इसके एग्जाम्पल हो गए। ये मल्टी पार्टी या फोर पार्टी होती हैं, ऑपरेट करती हैं ऐसे सिस्टम में जो कि दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को कनेक्ट करता है। अभी हम ये देखेंगे दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कौन से हैं। एक होगा आपका जो कार्ड इशू करता है और दूसरा होता है जो मर्चेंट को एक्वायर करता है, यानी जो पास मशीन वगैरह लगाता है। और यही जो ओपन स्कीम पेमेंट नेटवर्क होते हैं, रूपे वगैरह, इन्हीं का ही काम होता है manage information flow between them. और इनके बीच में जो दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बीच में इंफॉर्मेशन फ्लो होती है उसको भी मैनेज करने का काम जो है इन्हीं के ऊपर रहता है, open card scheme such as RuPay, Visa, Mastercard, ठीक है। एक अब दो हमने बताया नहीं कि ये जो है दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को कनेक्ट करते हैं, तो दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कौन कौन से हैं? One that issues the card to the card holder, जो कार्ड होल्डर को कार्ड इशू करता है तो हमें पता है इसे इशूअर हम कहते हैं। जो कार्ड इशू करता है उसे इशूअर कहते हैं, उसे इशूइंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या इशूअर कहते हैं। And one that has banking relation with the with merchant in whose shop a POS is provided by this other bank institution known as acquiring financial institution or acquirer. तो एक जिसने डेबिट कार्ड इशू किया वो इशूअर हो जाता है, एक जिसने पास मशीन लगाई हुई है कस्ट-, अ, उसके, अ, मर्चेंट की दुकान पर, उसे एक्वायरर कहते हैं। तो वही ये बात यही लिखी हुई कि दूसरा बैंक वो हो जाता है जिसकी बैंकिंग रिलेशनशिप है किसके साथ, दुकानदार के साथ में, मर्चेंट के साथ में, जिसकी दुकान पर, उस दुकानदार की दुकान पर इसी बैंक ने, दूसरा जो बैंक है उसने पॉस मशीन लगा रखी है, तो इसे एक्वायरिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या एक्वायरर बैंक कहा जाता है। ठीक है, तो दो जो यहाँ पर ओपन स्कीम जो पेमेंट नेटवर्क होते हैं, रूपे, वीज़ा कार्ड या मास्टर कार्ड, इनका काम होता है दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को आपस में कनेक्ट करना और उनके बीच में जो इन्फॉर्मेशन फ्लो कर रही है उसको भी मैनेज करना होता है। दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कौन से होते हैं जिनको ये कनेक्ट करते हैं, एक तो इशूअर होता है और दूसरा एक्वायरर होता है। इशूअर किसे कहते हैं, जो डेबिट कार्ड इशू करता है उसे इशूअर कहते हैं, जो पॉस मशीन लगाता है, एटीएम मशीन लगाता है, इंस्टॉल करता है, है ना, जिसकी मशीनरी होती है उसे एक्वायरर कहा जाता है। ये ध्यान रख करके जाएंगे, एक्वायरर में और इशूअर में अभी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब ये ओपन लूप, ओपन, अ, मतलब हमारे जो फोर पार्टी मॉडल है उसकी हमने बात कर ली। यहाँ पर ओपन स्कीम पेमेंट मॉडल की हमने बात की, तो यहाँ हमने देखा कि जो है दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को ये इंश्योर और एक्वायरर को आपस में कनेक्ट करते हैं। अब हम बात करेंगे क्लोज्ड लूप पेमेंट नेटवर्क की। तो closed loop network, payment network में क्या होता है कि in a typical closed loop payment network there are three parties, है ना, ये तो क्लियर ही है हमको कि तीन पार्टियां होंगी। Services, payment services are provided directly to the merchant and card holder by owner of the network without involving any third party intermediaries. तो जो क्लोज्ड लूप पेमेंट नेटवर्क होता है फ्रेंड्स, यहाँ पर थर्ड पार्टी इंटरमीडिएटरीज का मतलब बैंक होता है। एक तरीके से आप समझ लीजिए कि बैंक का रोल ख़त्म कर देते हैं, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड हम खुद इशू करेंगे। ये सर्विस मतलब जो है जो पेमेंट नेटवर्क होता है, क्लोज्ड लूप पेमेंट नेटवर्क होता है, वो खुद ही पेमेंट सर्विस प्रोवाइड करता है। किसको? दुकानदार को, मर्चेंट को, कार्ड होल्डर को भी, सीधे कार्ड होल्डर को भी, by the owner of network. जो नेटवर्क का ओनर है, रूपे जैसे ओनर हो गया, वीजा ओनर हो गया, मास्टर कार्ड ओनर हो गए, तो ये खुद ही कार्ड होल्डर को कार्ड भी दे देंगे और मर्चेंट को, अ, पास मशीन भी दे देंगे। एक तरीके से ये प्रोवाइड समझ लीजिए जो है, ताकि बैंक का कोई रोल ना रहे। मर्चेंट पास मशीन कोई भी लगा सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वीज़ा या मास्टर कार्ड ही लगाए, पास मशीन कोई भी लगा सकता है। लेकिन जो डेबिट कार्ड इशू हो रहा है या क्रेडिट कार्ड इशू हो रहा है वो जो है खुद नेटवर्क, अ, ओनर ही इशू करते हैं, बस इतना ही होता है। तो थर्ड पार्टी इंटरमीडिएटरीज का इन्वॉल्वमेंट ये ख़त्म कर देते हैं। अब क्लोज्ड लूप, एक बात बताइए यहाँ पर कि क्लोज्ड, अ, नेटवर्क सिस्टम या थ्री पार्टी सिस्टम पॉसिबल है बैंक के केस में? अगर आप बैंक के कस्टमर हैं तो आपको डेबिट कार्ड इशू होगा, और इशू कौन करेगा?
बैंक ही करेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर बैंक इशू कर रहा है डेबिट कार्ड तो वहाँ ऑटोमेटिकली फोर पार्टी मॉडल लागू हो जाता है या ओपन नेटवर्क मॉडल लागू हो जाता है। आप मेरी बात समझ पाए मैं क्या कह रहा हूँ? मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे यहाँ पर हमने बात की ओपन स्कीम की, तो जो ओपन स्कीम है, अगर कोई बैंक का कस्टमर है तो उसके लिए ओपन स्कीम लागू होगी या क्लोज्ड स्कीम लागू होगी? तो इस बात का आंसर ढूंढिए कि अगर मैं बैंक का कस्टमर हूँ तो मुझे ओपन स्कीम मिलेगी या क्लोज्ड स्कीम से मैं ट्रांजेक्शन कर पाऊँगा। तो फ्रेंड्स आप ओपन स्कीम से ही कर पाएंगे, क्योंकि आपके केस में चार पार्टियाँ रहेंगी ही रहेंगी, क्योंकि जो डेबिट कार्ड इशू होगा वो बैंक ही इशू कर सकता है। आपको जो डेबिट कार्ड इशू कर रहा है वो कौन कर रहा है? बैंक इशू कर रहा है। और अगर बैंक इन्वॉल्व हो गया तो वहाँ पर चार पार्टी हो गई, क्योंकि जो तीन पार्टी मॉडल होता है वहाँ पर एक ही चीज़ करने की कोशिश की जा रही है कि बैंक डेबिट कार्ड इशू ना करें, बल्कि सीधे वो जो नेटवर्क है प्रोवाइडर वही कर दे। तो इसलिए अगर आप बैंक के कस्टमर हैं तो आपके ऊपर ओपन स्कीम लागू होगी, क्लोज स्कीम लागू नहीं होगी। तो सवाल यह है कि क्लोज स्कीम कहाँ लागू हो फ्रेंड? क्लोज स्कीम आपकी पीपीआई में लागू होगी, है ना। प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट, प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट हमने देखे थे कि कई प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट ऐसे हैं जिन्हें नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल एंटिटी भी इशू करती हैं। तो अगर नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल एंटिटी ने इशू कर दिया तो वहाँ पर थ्री, अ, मतलब जो है तीन पार्टी स्कीम लागू हो जाएगी। क्लियर हुआ फ्रेंड्स कुछ? ठीक है। तो closed loop network can range in size from network such as American Express, Discover, which issue card directly to the customer and serves merchant directly. ठीक है, तो जो क्लोज लूप नेटवर्क हैं उनके उदाहरण के लिए अगर आप देखना चाहें तो अमेरिकन एक्सप्रेस हो गया, डिस्कवर हो गया, ये क्या करते हैं, कस्टमर को सीधे कार्ड इशू करते हैं, खुद ही कार्ड इशू कर देते हैं, बैंक के रोल की ज़रूरत नहीं होती है। और मर्चेंट को भी डायरेक्टली सर्व करते हैं, मतलब जो भी पेमेंट एंड सेटलमेंट का काम है वो खुद ही देख लेते हैं। To an individual merchant that issue limited purpose private label card to its customer to for use only at merchant store. तो जो केवल मर्चेंट के स्टोर पर कार्ड इशू, अ, यूज हो सकते हैं, है ना। ये प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट के ही तो, अ, वो हैं कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कि मतलब ऐसा कार्ड इशू कर दिया गया जो कि लिमिटेड पर्पज़ का है। अगर बिग बाज़ार में इशू है तो केवल बिग बाज़ार में ही यूज होगा, उसके किसी भी स्टोर में 250 स्टोर हैं अगर देश भर में, तो 250 स्टोर पर कहीं भी जाएंगे तो यूज होगा। लेकिन अगर आप जो है रिलायंस फ्रेश में जाते हैं तो वहाँ पर यूज नहीं होता है। तो उस तरीके की जगहों पर ये, अ, मतलब क्लोज लूप नेटवर्क काम आता है। The major difference between the two scheme is that, दोनों स्कीमों के बीच में जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो है card issuing entity and acquiring entity are same in three party, three party model. तीन पार्टी मॉडल जो है हमारा, उसमें जो कार्ड इशू करने वाली कंपनी है और जो एक्वायरिंग एंटिटी है वो दोनों सेम रहती हैं, जबकि four entity four party model में ये दोनों एंटिटियाँ डिफरेंट रहती हैं। यही बेसिक डिफरेंस होता है तीन पार्टी और चार पार्टी मॉडल में। जैसे, अ, यहाँ पर बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया जिसने इशू किया है ना, फोर पार्टी में इशूअर हो गया ना, चार पार्टी मॉडल बैंक ऑफ बड़ौदा ने कार्ड, डेबिट कार्ड इशू किया तो ये इशूअर हो गया। एक्वायरिंग में मान लेते हैं हम H D F C bank ने अपनी पॉस मशीन लगा रखी है तो ये एक्वायरिंग हो गया, है ना। तो ये आपका फोर पार्टी मॉडल हो गया। और थ्री पार्टी मॉडल में क्या होता है कि ये जो इशूअर है, बैंक ऑफ बड़ौदा इशूअर ना हो करके जो पास मशीन एच डी एफ सी की है तो एच डी एफ सी ही यहाँ पर जो है इशूअर हो जाए, एक तरीके से आप कह सकते हैं, है ना। या फिर यहाँ पर ये थोड़ा सा गलत एग्जाम्पल हो जाएगा क्योंकि बैंक को इन्वॉल्व नहीं करना है हमें थ्री पार्टी में। जो वीज़ा है या अमेरिकन एक्सप्रेस वगैरह है, यही खुद जो है डेबिट कार्ड इशू कर दे रहे हैं। तो जो कार्ड इशूअर है वो और जो एक्वायरर है, है ना, कार्ड इशूइंग एंटिटी और जो एक्वायरिंग एंटिटी है। एक्वायरिंग एंटिटी कौन सी होती है? जिसकी, जिसने पॉस मशीन वगैरह लेकर लगा करके सर्विसेज दे रखी है। इशूइंग एंटिटी जिसने डेबिट कार्ड इशू कर रखा है। तो अगर जो है डेबिट कार्ड और ये जो है पॉस मशीन वगैरह जो है इशू जो किया है, दोनों पार्टी अगर सेम है तो वो थ्री पार्टी मॉडल हो गया, और अगर दोनों एंटिटियाँ डिफरेंट हैं तो फ्रेंड्स वो फोर पार्टी मॉडल हो जाता है। अब पास्ट में अगर हम पहले की बात करें तो डाइनर क्लब डिस्कवर और अमेरिकन एक्सप्रेस जो थे ये तीन पार्टी स्कीम थी, ठीक है। ये एक ऐसी स्कीम थी, डाइनर क्लब डिस्कवर और अमेरिकन एक्सप्रेस जो है ये थ्री पार्टी स्कीम थी, लेकिन रिसेंट में इन्होंने अपने आप को चेंज किया है, इन्होंने और पार्ट लोगों के साथ पार्टनर किया है with other issuers and acquirer in order to increase card circulation and acceptance, ठीक है। तो पास्ट में डाइनर क्लब डिस्कवर और अमेरिकन एक्सप्रेस जो थे ये थ्री पार्टी स्कीम थी, लेकिन अभी रिसेंट में इन्होंने दूसरे जो इशूअर और एक्वायरर हैं उनके साथ पार्टनरशिप करके जो है अपने आप को फोर पार्टी स्कीम में बदल लिया है, ताकि उनके कार्ड का जो सर्कुलेशन है, एक्सेप्टेंस है, वो इंक्रीज हो सके फ्रेंड्स। ओके, आगे बढ़ते हैं। Operators of open loop network such as Visa, Master, RuPay generally do not issue cards or set fees or determine interest rate that card holders are charge for overdue outstanding on their card. तो जो ओपन लूप के ऑपरेटर होते हैं, ओपन लूप नेटवर्क के ऑपरेटर जैसे वीज़ा हो गया, मास्टर कार्ड हो गया, रूपे हो गया, ये सब क्या करते हैं, कार्ड नहीं इशू करते हैं, डेबिट कार्ड बिल्कुल नहीं इशू करेंगे, क्रेडिट कार्ड नहीं इशू करेंगे। फीस कितनी लेनी है debit card credit card issue करने के लिए वो भी अपनी तरफ से सेट नहीं करते। कितना इंटरेस्ट लगेगा अगर जो है क्रेडिट कार्ड में आउटस्टैंडिंग है तो कितना इंटरेस्ट चार्ज करना है, ये सारी चीज़ों का डिसीजन खुद बैंक के ऊपर छोड़ देते हैं जो इशू करता है। ये सब काम जो है network, open loop network provider नहीं करते हैं, ध्यान रखिएगा। Issuers have the responsibility for determining these and many other card feature. यहाँ पर जिम्मेदारी जो bank debit card credit card issue करेगा उसकी जिम्मेदारी होती है कि इन सभी बातों को डिटरमाइन करे, किन बातों को, कि जो है उसे कितना जो है फीस लेनी है, कितना इंटरेस्ट लगाना है अगर आउटस्टैंडिंग है, और, और भी कई सारे कार्ड के फीचर हैं। दोबारा इशू करना पड़े तो कितना लगेगा, पासवर्ड इशू करना पड़े तो कितना लगेगा, हॉटलिस्ट करना है तो कितना लगेगा। हॉटलिस्ट का मतलब होता है फ्रेंड, जब अगर आप मान लीजिए आपको लगता है कि आपका कार्ड जो है वो।
मिसप्लेस हो गया है या कोई इसको गलत तरीके से यूज कर सकता है, तो उस केस में कार्ड को हॉट लिस्ट करवा दिया जाता है ताकि वो फर्दर यूज ना हो सके, एक तरीके से ब्लैक लिस्ट करवा देना होता है, ठीक है। तो in addition such network generally do not solicit merchant directly or establish the fees that merchant are charge for card acceptance including merchant discount rate. तो ये जो नेटवर्क होते हैं ये अपने आप को मर्चेंट के साथ सीधे इन्वॉल्व नहीं करते हैं। बैंक को होता है कि बैंक जा कर के किसको पॉस मशीन देनी है किसको नहीं देनी है, ये सारा काम बैंक करते हैं, ना कि जो है ये जो network provider Visa, Mastercard या रूपे करते हैं, ठीक है। और ये कितनी फ़ीस लेनी है, कितना डिस्काउंट देना है, ये सारी बातों में भी ये इन्वॉल्व नहीं होते हैं। यहाँ पर एक आता है मर्चेंट डिस्काउंट रेट, इसके बारे में हम आगे चल करके चर्चा करेंगे एमडीआर क्या होता है। अभी के लिए बस केवल फुल फॉर्म ध्यान रखिए, एमडीआर होता है merchant discount rate. Both these functions are generally responsibility of acquiring bank. तो ये ये काम जो है किसका, किसकी जिम्मेदारी होती है, एक्वायरिंग बैंक की जिम्मेदारी होती है। यानी कि किसको, किस मर्चेंट को बेचना है, किस मर्चेंट को नहीं बेचना है पॉस मशीन, उसकी जिम्मेदारी एक्वायरिंग बैंक की है। और कितना डिस्काउंट लेना है, कितनी फ़ीस लगानी है, उसकी भी जिम्मेदारी एक्वायरिंग बैंक की होती है। मर्चेंट डिस्काउंट रेट वगैरह ऑफर करने की जिम्मेदारी एक्वायरिंग बैंक की होती है। तो देखिए दो तरीके के बैंकों की हमने यहाँ पर बात की। एक इशूअर जिसने डेबिट कार्ड जो है बेचा है, जिसने डेबिट कार्ड दिया है, इशूअर है वो, उसकी जिम्मेदारी क्या क्या होती है कि कार्ड देना है नहीं देना है उसकी जिम्मेदारी होती है, कितनी फ़ीस लेनी है डेबिट कार्ड इशू करने के बदले में वो, कितना अगर क्रेडिट कार्ड पर आउटस्टैंडिंग है तो कितना इंटरेस्ट चार्ज करना है, ये सारी जिम्मेदारी इशूअर की होती है। ठीक उसी तरीके से एक्वायरर बैंक की जिम्मेदारी क्या क्या होती है। एक्वायरर बैंक की जिम्मेदारी होती है कि वो पॉस मशीन लगाना चाहता है कि नहीं लगाना चाहता है, किस मर्चेंट से मिलना है नहीं मिलना है, वो सारी जिम्मेदारी एक्वायरर बैंक की होती है। कितना जो है फीस चार्ज करनी है मर्चेंट पर, वो भी जिम्मेदारी एक्वायरर बैंक की होती है। कितना मर्चेंट डिस्काउंट रेट ऑफर करना है, वो भी जिम्मेदारी एक्वायरिंग बैंक की होती है। तो ध्यान रख करके जाइएगा कि कौन सी जिम्मेदारी किसकी होती है। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पर हमने काफ़ी सारी बातें अभी क्लियर कर ली हैं I think जो है। तो हमने ये जाना कि कार्ड स्कीम जो होती है, जैसे रूपे, वीज़ा, मास्टर कार्ड होते हैं, ये पेमेंट नेटवर्क होते हैं, पेमेंट नेटवर्क होते हैं जो कि मतलब पेमेंट कार्ड जो होते हैं, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड, उनको आपस में लिंक करते हैं, उनको नेटवर्क प्रोवाइड करते हैं और कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन या बैंक इसका मेंबर बन सकता है। एक बार कोई भी बैंक इसका मेंबर बन जाता है तो, तो फिर वो उस पर्टिकुलर नेटवर्क के डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड को इशू और एक्वायर कर सकता है। कार्ड स्कीम मेनली दो तरीके की होती हैं, ओपन स्कीम जिसमें चार पार्टियां होती हैं, दूसरा क्लोज्ड स्कीम जिसमें तीन पार्टी होती हैं। जो ओपन स्कीम होती है जैसे रूपे हो गया उसका उदाहरण, वीज़ा और मास्टर कार्ड हो गए, ठीक है। ये क्या करते हैं, दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को आपस में कनेक्ट करते हैं, उनके बीच में डेटा फ्लो को भी मैनेज करते हैं। तो कौन से दो बैंकों को, एक इशूअर बैंक को और दूसरा एक्वायरर बैंक को। इशूअर बैंक वो होता है जो डेबिट कार्ड इशू करता है, एक्वायरर बैंक वो होता है जो पॉस मशीन लगाता है मर्चेंट के पास में। क्लोज्ड लूप जो पेमेंट नेटवर्क होते हैं वो सीधे डील करते हैं मर्चेंट के साथ में और कार्ड होल्डर के साथ में ठीक है, ओनर ही खुद डील कर लेता है, कार्ड भी इशू कर देता है, मर्चेंट के साथ भी उसकी डीलिंग होती है, किसी थर्ड पार्टी को ये इन्वॉल्व नहीं करते हैं। इसके उदाहरण के लिए अमेरिकन एक्सप्रेस और डिस्कवर इसके एग्जाम्पल हैं, जो कि डायरेक्टली जो है कार्ड इशू करते हैं कंज्यूमर को और मर्चेंट को भी डायरेक्टली सर्व कर देते हैं। मेजर डिफरेंस जो होता है दो स्कीम के बीच में, कार्ड इशूइंग एंटिटी और एक्वायरिंग एंटिटी जो है सेम होती हैं, तब वो तीन पार्टी मॉडल होता है। अगर कार्ड इशूइंग एंटिटी अलग है, एक्वायरिंग एंटिटी अलग है, तो वो फोर पार्टी मॉडल हो जाता है। पहले के समय में डाइनर क्लब और डाइनर क्लब, डिस्कवर और अमेरिकन एक्सप्रेस वगैरह जो थे, ये तीन पार्टी स्कीम थी, लेकिन धीरे धीरे इनको भी समझ में आया कि नहीं, हमें थोड़ा ओपन हो, होने की ज़रूरत है ताकि हमारा कार्ड और ज़्यादा बढ़ सके। तो सर्कुलेशन बढ़ाने के लिए उन्होंने और लोगों के साथ इश्यूअर और एक्वायरर के साथ पार्टनरशिप की और वो वो भी ओपन लूप नेटवर्क में आ गए हैं या फोर पार्टी स्कीम में आ गए हैं। ओपन लूप नेटवर्क जैसे Visa, Mastercard, RuPay generally card issue नहीं करते हैं, फ़ीस कितनी लगानी है ये सब नहीं डिसाइड करते, और कितना जो है इंटरेस्ट चार्ज करना है अगर आउटस्टैंडिंग है डेबिट क्रेडिट कार्ड पर, तो ये भी जिम्मेदारी नहीं निभाते हैं, ये सारी जिम्मेदारी इशूअर बैंक के ऊपर छोड़ दी जाती है। उसी तरीके से जो ये नेटवर्क प्रोवाइडर होते हैं, ये मर्चेंट के साथ डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होते हैं, कितनी फ़ीस लेनी है, कितना डिस्काउंट ऑफर करना है, कितना एमडीआर रहेगा मर्चेंट डिस्काउंट रेट, ये सारी जिम्मेदारी नेटवर्क खुद नहीं उठाता, बल्कि ये सारी जिम्मेदारी एक्वायरिंग बैंक को दे दी जाती है। ठीक है, तो इतनी बातें हमने अभी तक समझ ली थी। अब ये डायग्राम देखते हैं जिसमें हम ये देखेंगे कि फोर पार्टी स्कीम या फोर पार्टी मॉडल में कौन-कौन रहता है और इन हर एक के बारे में यहाँ पर हम बात भी करेंगे। फ्रेंड्स, ओके, ये रही आपकी कार्ड स्कीम, जैसे रूपे, वीज़ा, मास्टर कार्ड हो गया, इधर कार्ड इशूअर बैंक हो जाएगा, बैंक मेंबर और कार्ड स्कीम दोनों हो सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि कोई बैंक मेंबर भी हो सकता है या कार्ड स्कीम हो सकती है। यहाँ कार्ड होल्डर होता है, यहाँ पर मर्चेंट एक्वायरर होता है, बैंक मेंबर या कार्ड स्कीम, और यहाँ पर मर्चेंट्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ दुकानदार है जिसके यहाँ पास लगी, यहाँ डेबिट कार्ड है जिसको अपना पास मशीन पर यूज करना है, और बीच में कार्ड स्कीम का रोल रहता है। अब हर एक के हर एक पार्टी के बारे में समझेंगे। कार्ड स्कीम अभी तक जितना लेक्चर देखा है उसमें कार्ड स्कीम ही समझा है। Entities which facilitate network between two different card bank financial institution and also running a card program are known as card scheme. ऐसी एंटिटी जो कि नेटवर्क फैसिलिटेट करती हैं दो डिफरेंट बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बीच में नेटवर्क प्रोवाइड करती हैं कार्ड को, है ना, और साथ ही साथ में कार्ड प्रोग्राम को रन करती हैं, उन्हें ही हम कार्ड स्कीम कहते हैं। ठीक है, कंसेप्ट तो हमें समझ में आ ही गया है। Visa, Mastercard, American Express, Discover, ये सब जो है इंटरनेशनल कार्ड स्कीम है जो कि वर्ल्ड वाइड रन करती हैं, सारी दुनिया में रन करती हैं। Visa, Mastercard, American Express, Discover, ठीक है। और एनपीसीआई ने रूपे हमारे देश में इंडिजिनस जो है कार्ड पेमेंट स्कीम लाई हुई है। तो NPCI, National Payment Corporation of India, has operationalise an indigenous card payment scheme RuPay. ठीक है, तो रूपे को ले करके आया है एन पी सी आई। ये हमारे मतलब देसी कार्ड पेमेंट स्कीम है, पर ये भी वर्ल्ड वाइड चलती है, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। लेकिन ये है कि हमारे देश में डेवलप्ड है। अगली पार्टी जो है फ्रेंड्स कार्ड इशूअर होती है। कार्ड इशूअर आपको क्लियर हो गया होगा कि जो बैंक कार्ड इशू करता है, उस बैंक या एंटिटी जो भी कार्ड इशू करता है अपने कस्टमर को, उसे हम कार्ड इशूअर कहते हैं। तो हमने एक पार्टी देख ली, कार्ड स्कीम हो गई। दूसरी पार्टी हमने देखी, कार्ड इशूअर हो गया। तीसरा पार्टी हो जाती है मर्चेंट एक्वायरर। मर्चेंट एक्वायरर वो होता है जो मर्चेंट को एक्वायर करता है। एक्वायर करने का मतलब जो अपनी पॉस मशीन लगाता है, जो अपना एटीएम लगाता है, वो हो जाएगा। यहाँ पर पॉस मशीन ही ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन अगर एक्वायरर एटीएम चैप्टर में आएगा एक्वायरर, तो वहाँ पर समझ लीजिए जिसने एटीएम मशीन लगा रखी है उसे एक्वायरर कहते हैं, ओके। तो मर्चेंट एक्वायरर होता है बैंक या entity that process debit card, credit card based payment transaction on behalf of merchant are known as acquirer. तो मर्चेंट के बिहाफ पर जो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड की पेमेंट को प्रोसेस करते हैं उन्हें एक्वायरर कहते हैं। Some acquiring bank enter into agreement with merchant for providing POS machine and facilitating exchange of fund from card issuing bank. तो जो ऐसे सच ऐसे एक्वायरिंग बैंक जो होते हैं वो एक एग्रीमेंट करते हैं जिसके तहत वो पॉस मशीन प्रोवाइड करते हैं दुकानदार को, और साथ ही साथ में अब पॉस मशीन पर जब ट्रांजैक्शन होगी तो क्या होगा कि फंड कहाँ से आएगा, इशूइंग बैंक से। जिसने कार्ड डेबिट कार्ड इशू किया है उस बैंक से फंड आना चाहिए, तो उसी चीज़ के लिए फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं कि ताकि फंड जो है इशूइंग बैंक से मर्चेंट के पास आ सके। तो ये मर्चेंट एक्वायरर्स हो गए फ्रेंड्स, ठीक है। Acquiring bank also pays the merchant for their daily card based sale after discounting merchant discount interchange fees. अब एक बार इश्यूअर बैंक से जो भी पैसा आना था, मान लीजिए दो लाख रुपए आ गए, तो इस दो लाख रुपए में जिसने पॉस मशीन लगा रखी उसने अपना जो भी एक हज़ार दो हज़ार चार्ज हुआ उसको काटा, बाकी एक लाख निन्यानवे हज़ार जो बचता है उसको उसे लौटा देता है किसको, मर्चेंट को। तो वही लिख रहे हैं, acquiring bank also pay the merchant for their daily card based sale. Card based sale जितनी भी है उसके लिए पे करता है acquiring bank after discounting merchant discount, यानी M D R merchant discount rate लगा करके या इंटरचेंज फीस वगैरह जो भी लगी है उसको डिटेक्ट करके बाकी का पैसा जो है दुकानदार को दे दिया जाता है। अगली पार्टी होती है फ्रेंड्स कार्ड होल्डर। कौन? The person to whom debit card या credit card has been issued by bank is called card holder हो गया। उसके बाद में मर्चेंट है, द ट्रेडर है ना, मर्चेंट और कार्ड होल्डर की दोनों की डेफिनेशन एक साथ ही दे रखी है इन्होंने, ठीक है, मैंने अलग अलग कर दिया है। तो मर्चेंट और trader, trader who accepts payment card for goods and services sold is known as merchant. तो जो मर्चेंट होता है फ्रेंड, वो जो कि दुकानदार जिसे कहते हैं ना, जो गुड्स और सर्विसेज बेचता है और उसके बदले में आपसे कार्ड से पेमेंट लेता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, मर्चेंट कहते हैं।
ठीक है फ्रेंड, तो ये कार्ड होल्डर और मर्चेंट को एक पार्टी माना गया है। तो कुल मिलाकर के ये चार पार्टियाँ हो जाती हैं। पहली पार्टी होती है कार्ड स्कीम, दूसरी पार्टी आपकी हो जाती है जिसने डेबिट कार्ड इशू किया है, तीसरी पार्टी हो जाती है मर्चेंट एक्वायरर, और चौथी पार्टी में इन्होंने कार्ड होल्डर और मर्चेंट दोनों को एक साथ रखा हुआ है। ठीक है, तो ये होता है फोर पार्टी स्कीम। तो हर एक के बारे में आपने यहाँ पर समझ लिया फ्रेंड्स, I believe, है ना। यहाँ पर हमने देखा कि एक कार्ड स्कीम हो गई पार्टी, दूसरा कार्ड इशूअर दूसरी पार्टी हो जाती है, तीसरी पार्टी मर्चेंट एक्वायरर हो जाती है, और चौथी पार्टी में इन दोनों को दिखाते हैं। ओके, तो ये चार पार्टियाँ हो जाती हैं। और उसके बाद में जब कार्ड इशूअर की बात, तीन पार्टी मॉडल में आप जाओगे तो ये बस हट जाता है, है ना, ये हट जाएगा तो ये एक पार्टी हो जाएगी, ये दूसरी पार्टी हो जाएगी और ये दोनों तीसरी पार्टी हो जाती है। ठीक है, तो हर एक के बारे में हमने यहाँ पर समझ भी लिया है। कार्ड स्कीम क्या होती है, जो दो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को आपस में कनेक्ट करती है वही हमारी कार्ड स्कीम होती है। Visa, master card, RuPay, Indian Express वगैरह हमारे इंटरनेशनल कार्ड स्कीम है जो कि वर्ल्ड वाइड काम करती हैं। Visa, master card, American Express और डिस्कवर। ठीक है, और हमारे देश में कौन सा कार्ड स्कीम चलता है फ्रेंड्स? रूपे कार्ड स्कीम चलता है। ठीक है, इसे किसने बनाया है? एनपीसीआई ने, National Payment Corporation of India. ये हमारा देसी कार्ड पेमेंट स्कीम है रूपे। ठीक है, दूसरी पार्टी है कार्ड इशूअर, तो जो डेबिट कार्ड इशू करती है, क्रेडिट कार्ड इशू करती है कस्टमर को, उसे कार्ड इशूअर कहते हैं। तीसरी आती है मर्चेंट एक्वायरर। मर्चेंट एक्वायरर वो बैंक होता है जो पेमेंट एक्सेप्ट करता है या पॉस मशीन लगाता है। ठीक है, जो पॉस मशीन लगाता है मर्चेंट के पास में, उसे मर्चेंट एक्वायरर कहते हैं। उसके बाद में मर्चेंट एक्वायरर को पेमेंट करनी होती है। मर्चेंट एक्वायरर जिसने पॉस मशीन लगा रखी है उसको अपनी पेमेंट लौटानी पड़ती है। जो भी पेमेंट उसको मिली है उस पेमेंट को वो लौटाएगा किसको? दुकानदार को। और दुकानदार को लौटाने से पहले वो जो भी फीस वगैरह अपनी है उसे डिटेक्ट कर लेता है। फिर चौथी पार्टी आती है कार्ड होल्डर और मर्चेंट। तो कार्ड होल्डर वो होता है जिसको डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड दिया होता है बैंक ने, वो कार्ड होल्डर हो गया। मर्चेंट वो होता है, दुकानदार वो होता है जो कि पेमेंट एक्सेप्ट करता है गुड्स और सोल्ड, गुड्स और सर्विसेज बेचने के बदले में। ठीक है, तो ये हो गए फ्रेंड जो है आपके चार पार्टी मॉडल। अब आता है फ्रेंड जो है दूसरा जो हमारा इस नेटवर्क स्कीम था वो था क्लोज्ड स्कीम या थ्री पार्टी नेटवर्क मॉडल। तो थ्री पार्टी नेटवर्क मॉडल में मैंने आपको बताया ये कि इसमें बस जो कार्ड इशू वाला था जिसमें ये बैंक इशू करते थे डेबिट कार्ड को, वही वो हट जाता है यहाँ से, और यहाँ पर ये कार्ड इशूअर खुद हो जाते हैं। कौन? कार्ड इशू, कार्ड स्कीम जो होती है वही खुद कार्ड इशूअर हो जाते हैं। देखिए यहाँ पर इसमें और पिछले फिगर में आप देखोगे तो यही डिफरेंस है कि यहाँ पर कार्ड इशूअर नहीं लिखा हुआ था, है ना, यहाँ पर कार्ड इशूअर नहीं लिखा हुआ था, अब जो है कार्ड इशूअर हो गया। तो ये एक पार्टी ख़त्म हो जाती है। अब इसको जो ये कार्ड होल्डर है वो सीधे इससे कनेक्ट हो जाता है, कार्ड होल्डर को कार्ड ये इशू कर देते हैं। ओके, तो ये तीन पार्टी मॉडल हो जाता है।
ये कार्ड स्कीम एक पार्टी हो गई, मर्चेंट एक्वायरर दूसरी पार्टी हो जाती है, और मर्चेंट और जो जिसको ये कार्ड इशू किया गया है कार्ड होल्डर, ये तीसरी पार्टी हो जाती हैं। तो तीन पार्टी मॉडल हो गया। इसमें कुछ ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है, बस इतनी ही बात इन्होंने कही है। A third, uh, three party network model is identical to four party network model except that there is no card issuer bank involved. दोनों फोर पार्टी मॉडल के जैसा ही है थ्री पार्टी मॉडल, सिर्फ इतना डिफरेंस है कि no card issuer bank involve रहता है, कोई भी कार्ड इशूअर बैंक इन्वॉल्व नहीं रहता है इसमें, ठीक है, कोई भी कार्ड इशू करने वाला बैंक इन्वॉल्व नहीं रहता है। The card scheme itself is card issuer in this payment network model. इस नेटवर्क मॉडल में अब अगर बैंक नहीं इशू कर रहा है डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड को, तो इशू कौन करता है? कार्ड स्कीम खुद करती है। कार्ड स्कीम कौन सी? रूपे, मास्टर कार्ड, वीज़ा, है ना, अमेरिकन एक्सप्रेस, यही कार्ड स्कीम जो होती है ये खुद ही कार्ड इशूअर का काम करती हैं। The scheme, card scheme has to do all verification and authentication of card holders in transaction processing. अब जब, अ, ये बैंक इशू करते थे, अ, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड, तो जितना भी वेरिफिकेशन का काम था, ऑथेंटिकेशन का काम था, वो कौन करता था? खुद बैंक करता था। लेकिन अब अगर कार्ड स्कीम ने ही डेबिट कार्ड इशू किया है तो ये सारी जिम्मेदारी वेरिफिकेशन का काम कि खाते में पैसा है नहीं है, जो कार्ड है वो स्टोलन तो नहीं है, है ना, इस ये सारी चीज़ों की चेकिंग का जिम्मेदारी किसकी हो जाती है? कार्ड स्कीम की हो जाती है जब ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग होती है, ठीक है। तो बस इसी पे ही फ्रेंड्स अपना लेक्चर खत्म होने वाला है। बस एक बार फिर से देख लीजिए, क्लोज्ड या थ्री पार्टी, अ, मॉडल, थोड़ा सा आई बिलीव कि अभी जा कर के, अ, क्लियर हुआ होगा कि हाँ, अ, क्लोज्ड स्कीम क्या होती है, ओपन स्कीम क्या होती है। और स-, बहुत पूछा जाता है फ्रेंड्स जो है कि थ्री पार्टी नेटवर्क मॉडल और फोर पार्टी नेटवर्क मॉडल में डिफरेंस बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। बस ध्यान रख करके जाइएगा तो जो कार्ड इशूअर है उसका रोल ख़त्म हो जाता है, खुद जो है कार्ड स्कीम कार्ड इशूअर का काम करने लगती है। बस इतनी सी बात हुई कि वो फोर पार्टी से थ्री पार्टी में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। फि-, फिगर हमने देख ही रखा है, यहाँ इन्होंने बताया ही है कि थ्री पार्टी मॉडल और फोर थ्री पार्टी मॉडल जो होता है वो फोर पार्टी मॉडल के जैसा ही होता है, केवल यहाँ पर कोई कार्ड इशूअर बैंक इन्वॉल्व नहीं रहता है, बल्कि जो कार्ड स्कीम होती है वो खुद कार्ड इशू करने लगती है, बस ये हो जाता है। अब चूंकि कार्ड, कार्ड स्कीम ने इशू किया है तो वेरिफिकेशन ऑथेंटिकेशन की जिम्मेदारी भी कार्ड स्कीम के ऊपर ही चली जाती है, ठीक है। तो ये हो गया फ्रेंड जो है three party model. Thank you so much. आप सभी को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब वगैरह करिए अगर टाइम लगे तो। Thank you so much.